हलो, वेलकम और नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपके अपने यूटूब चैनल Only Success पे और आज हम लोग इस वीडियो में डिसकस करेंगे KBS के नोटिफिकेशन के बारे में तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है बहुत अच्छी खबर है और इस वीडियो पूरा एंट तक जरूर देखिए और जो भी नए साथ है आज पहली वार इस चैनल से जोड़ रहे हैं या देख रहे हैं अगर अभी तक वो देखते हैं पर युका होता है तो आप पता होता है कि आप का जियर्ण चैनल से भी जूट जाहिए आप ज़लदी से यह तेलिग्राम चैनल का यह only success official है directly आप अगर search करेंगे तो भी मिल जाएगा यह logo अपने channel का है वहाँ same logo लगा हुआ है और अभी तक कोई ऐसा दूसरा channel नहीं है इस नाम से तो आसानी होगा आपको search करने में description में जो link दिया हुआ है वो यह वाला link है तो आप directly only success official भी search करा लेंगे तो भी आप जो है इसके through भी join कर सकते हैं तो आप लोग को चैनल से जरूर जुड़ जाएगे अगर आप किसी भी exam के त्यारी कर रहे है जी एस उसमें अगर 10 questions अभी part है तो आपको उसका फायदा जरूर होगा ठीक है दोस्तों और इससे पहले अब हम लोग वीडियो शुरू करते हैं ये सारी काम की बाते हैं तो हो गई अब बात हम लोग कर लेते हैं कि आज की जो information है वो है क्या देखे मैं आपको एक notice दिखाऊंगा notice दिखाने से पहले ये हम लोग बात कर लेते हैं यह जो बना रहा हूं तो इसलिए बना रहा हूं क्यों कि इसके लिए आज मेरे पास जानकारी है और आपको जो जानकारी दूँगा एकदम पूरी जिम्मेदारी से दे रहा हूं अगर आप त्यारी कर रहे हैं टीचिंग एक्समाम की यूपी टीचिंग के मैक्समम लोग मुझे लगता है यूपी या किसी भी स्टेट का जो भी टीचर बनना चाहता है यूपी से मतलब नहीं है मेरा मतलब या अगर MP भी है या दिल्ली या राजस्थान मतलब यह KBS का क्योंकि All India एक्जाम है तो हर स्टेट के बच्चे यहां त नोटिफिकेशन है उसके बाद 19, 20, 21, 22 यानी की 4 साल हो गए अभी तक केवी का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है तो अब 4 साल नोटिफिकेशन नहीं आया तो हाला कि जो लोग थे जो कोर्स बना रहे थे बेच रहे थे यूटूब में या कोचिंग में वो लोग अपने अपने तर्ग दे के उन्होंने चार साल तक काफी कुछ मतलब एक मिस इंफॉर्मेशन कह लिजे दिया कि अभी तीन मेहने वेकेंसी दो मेहने वेकेंसी तो वेकेंसी उस इसाब से हर दो मेहने में केवी के वेकेंसी आ रही थे बट उसका कोई बेस नहीं था इसलिए मैंने आस्था कभी कोई वीडियो नहीं बनाया हूँ बट अगर ये नोटिफिकेशन के बारे में जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अब आप तयारी कर ले शुरू कर दीजे अगर आप केवी के लावा अगर आप किसी भी जॉब की अगर त्यारी कर रहा है तो के वी की तैयारी आपको इसली भी करनी चाहिए क्योंकि के वी का नोटिफिकेशन जब भी आता है पूरा प्रोसेस 5-6 मेहने में आपको जॉइनिंग तर कम्पलीट कर देता है और इसका notification काव आएगा इससे पहले हम लोग ये बात करें तो उससे पहले मैं बता दूँ कि KB का notification जब भी आता है तीन महने के अंदर उसका exam conduct हो जाता है दो महने में result आ जाता है एक महने में interview होके joining आ जाती है यानि कि पूरा process 5-6 महने का ही process होता है जब भी notification आएगा उसके 6 महने में आपके हाथ में joining later होगा अगर आप select होते हैं तो तो ये एक अच्छी बात है दूसरी बात ये है कि इसका notification अभी आने वाला है notification कब आएगा अभी ये चल रहा है June जून में अभी तो vacation चल रही है vacation के बाद में अभी almost इसके notification का process लगभग complete है और ये UP या किसी state के teaching notification के तरह नहीं काम करता है कि अधियाचन मांगा अधियाचन गया अधियाचन मांगा अधियाचन गया इस तरह काम नहीं करता है KVS हो गए नभोदे विद्याले हो गए जितने विद्या ये सब central moment के schools होते है इनमें एक procedure होता है एक pattern है उसी हिसाब से file move करती है उसी हिसाब से notification आता है तो अभी notification की date discuss करते है उससे पहले में एक चीज़ बताता हूँ आपको एक notice आया भी फिला ये देखिए ये notice आप लोग देख पा रहे होंगे ये date है 25 तारीक की 25 पांच 2022 की ये notice है और इसके बाद में ये RTI किसी ने जवाम मांगा था कि TGT, PGT और primary में KV में कितनी vacancies है तो ये 25 मई यानि कि अभी जो अभी निकला है और इसमें अभी तक जो vacancies हैं ये कब तक की vacancies दे रखी है ये दो तारीक को प्राप्त हुआ है ये इतना ये सब है एक सेकेंट हाँ इसमें PGT की जो अभी तक vacant post हैं ये इन्हों ने दिया है 31.03.2022 तक का यानि 31.03.2021 तक की जो vacancies हैं ये इन्हों ने vacancy का data अभी तक दिया हुआ है PGT की जो vacancy है ये 1942 vacancy है TGT की 3850 है PRT की vacancy 432 है तो ये 31.03.2021 तक इतनी जो vacancy है ये vacancy खाली है ये जो KVS जो headquarter है वहां से जानकारी मिली है केंदरी विद्याले संगठन के द्वारा ये जानकारी दी गई है तो ये encouraging ये तो है ही अपने आप में एक और जो encouraging news है वो मैं आपको बताता हूँ ये आप data पहले देख लीजे इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं अब हम लोग बात ये कर लेते हैं कि जो vacancy है मतलब ये जो main purpose था मेरा अभी केवी का जो notification है final stage में है मैंने भी थोड़े देर पहले बताया इसकी जो final process होता है लगभग complete हो गया है वो लगभग जो मुझे जानकारी मिली है दिल्ली से कुछ मेरे known friend है उन्होंने बताया था कि लगभग एक मेहने का वक्त अभी maximum लग सकता है maximum एक मेहने का मतलब यह है कि जून अभी चल रहा है प्रोसेस अभी notification का अभी इन प्रोसेस है जून के बाद में मान लीजे एक मेहने का मतलब जुलाई आ गया ठीक है जुलाई में notification का प्रोसेस जो भी मलब एक final drafting के पहले जो भी एक minor refining या कुछ भी रह जाता है एक मेहने का समय उसमें लगेगा जुलाई मान लीजे जुलाई के बाद में अगर आप इसको देखेंगे तो एक केवी में जो प्रोसेस होता है वो ट्रांसफर प्रोसेस आपका जुलाई तक को भी लग जाता है जो संस्थान होता है कि कहां पर कितनी वेकेंसी अभी खाली हैं तो यह प्रोसेस आपका जुलाई तक चलता है ठीक है जुलाई तक जो केवी का इंटर्नल एन्वल प्रोसेस है ट्रांसफर वाला तो वो आपका जुलाई एंड तक माली जो पूरा जुलाई आपका निकल गया ट्रांसफर के लिए यह इंटर्नल प्रोसेस है जो नोटिफिकेशन का प्रोसेस है यह भी मैंने तक आएगा या आगस्त 15 से पहले आपका नोटिफ्फिकेशन आजाएगा केवी की बात कर रहा हूं मैं पूरे जिमिदारी से बोल रहा हूं कि 15 अगस्त से पहले आपका नोटिफिकेशन और अगर आप तयारि अभी तक नहीं शुरू की है आपने तो आप तयारी कर दीजिए notification का wait मत करिए क्योंकि KV का जो notification होता है वो अपने time पे जब आना होगा आ तो जाएगा पर exam में और appointment में समय बिल्कुल नहीं देते हैं तो इसलिए आप अगर तयारी कर रहे हैं तो इसको तयारी एकदम करते रहे हैं शुरू कर दीज़े बलकि और अगर आप PGT तयारी कर रहे हैं किसी भी state में अगर आप हैं PGT तयारी कर रहे हैं तो आप subject अपना मजबूत रखी है TGT तयारी कर रहे हैं तो TGT के लिए सभी subject की TGT के लिए KV का और other state के जो exam होते हैं थोड़ा difference रहता है वहाँ पे सभी TGT के लिए paper सेम रहता है KV में अगर आप बोलेंगे तो आप comment में जरूर बताइए तो मैं qualification या exam TGT का जो pattern है syllabus है उस पे मैं एक वीडियो बना दूँगा TGT PGT दोनों के लिए और notification के साथ बना दूँगा तो आपको समझने में आसानी होगी बस आप comment में मुझे बता दीजिए कि आपको इसमें एक वीडियो चाहिए है नहीं चाहिए अगर आपको जानकारी है तो अच्छी बात है अगर नहीं है तो आप comment में मुझे बताएं मैं एक वीडियो बना दूँगा दूसरा यह है कि 15 अगर्स से पहले आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा जब भी नोटिफिकेशन आएगा उसके तीन महने बाद यानि कि नॉमबर एंड से लेके दिसमबर तक आपका एक्जाम 100% हो जाएगा ठेक है दिसमबर आप मैक्सिमम एक सेफर साइड अगर लेके चलते हैं दिसमबर में आपका एक्जाम इसका हो जाएगा और एक्जाम होने के बाद में जहाइट सी बात है कि जैन या फैब मतलब फैब एं एंड तक आपका रिजल्ट आजाएगा क्योंकि जो भी एक्जाम होता है उमर्स चीट पर होता है तो इनका रिजल्ट निकालना बहुत मुश्किल नहीं है इसके बाद में आपका मैक्समम जो है मार्च एंड तक आपका इसकी ज्वाइनिंग भी हो जाती है तो आप यह मान के स्टेट का जो टीचिंग एक्जाम होते है उससे पहले जॉब की शियोटी देता पहली है तो नोटिफिकेशन अगर आ गया तो यह मान के चलिए कि अगर आप सीरेस है तो जॉब देके ही जाएगा कम से कम यह बेरोजगारी वाला जो स्टाइम्प है आपकी उपर लगा है ँरह नंसे तो बहुँं के लिए गी चलिए तो कि बहुं injury करते रहें और दूसरी बात यह है कि आपका यूपी को लेकि मैं बना ही चुका हूं वीडियो और टीूंग के लिए यह के लिए वेकेंसी आपकी बहुत जल्सक्राव और और जो भी लोग हैं PGT के तियारी कर रहे हैं KV के तियारी कर रहे हैं और जो भी टीचिंग से रेड़र जो भी तियारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि अभी दो से तीन महने में कई सारे एक्जाम या चार महने में तो बहुत सारे एक्जाम होने वाले हैं जैसे एक राजिस्थान का एक्जाम है वो होने वाला है केवी का आई जाएगा यूपी का होगा तो आप यह मान के चलिए सभी एक्जाम की तैयारी आप इसको एक फ्रेम में रखी है जो आपके एक्जाम एक ही पैटन के हैं तो आप तैयारी को उसको उसी फ्रेम में तैयारी रखी ताकि आपको एक ही तैयारी से या थोड़ा 19-20 करके आपके ज्यादस ज्यादस पॉसिबिल्टी हो जाए आपके एक्जाम निकालने की तो बस इसी तरह आप थोड़ा से स्ट्राटेजी बनाई है आपका एक्जाम जरूर निकलेगा और बस यही जानकारी थी और आप त